बिना मशीन के ही आज हम ये कॉफी बनाएंगे बिलकुल दो मिनट के अंदर हेलो एबरिवन वेलकम बैक टो माई चैनल मैं हूँ रस्मी सचान और स्वागत है आपका मेरे यूटीब चानल पर चलिए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ चलिए कोई एक बड़ा बरतन ले लिजेगा इसमें हम डालेंगे दो चम्मच कॉफी पाउडर नॉर्मल कोई भी कॉफी पाउडर ले लिजे जो शॉप्स में उपलब्द है इसके बाद हम इसमें डालेंगे तीन चम्मच दानेदार चीनी हम यहाँ पर एक गिलास कॉफी बनाएंगे यानि कि एक लोगों के लिए इसके बाद हम इसमें डालेंगे धाई टीस्पून गरम पानी यह गरम पानी मैंने कटोरी में लिया हुआ है तो इसी टीस्पून से इस तरह का आपके घर में चम्मच ना हो तो खाने वाला नॉर्मल चम्मच अस्तेमाल कर लीजिए अब इस तरह से whisker ले लीजिए अकर whisker ना हो तो आप किसी चम्मत से किसी बड़े मग में ये काम कर सकते हैं वो भी बिल्कुल ऐसा ही result आएगा अब इसे हम फेटेंगे जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं बहुत ही आसान है देखिए ये कलर कुछ इस तरह का बहुत ही जल्दी चेंज हो जाएगा आप देखिए कलर ऐसा हो गया है हम इसे तरह से जैसे फेटते रहेंगे एकदम गाड़ी हो जाएगे अब देखिए ये अभी फेटी नहीं है उतनी अच्छी और ये अभी एकदम फेट हो जाएगे अब देखिए जिस तरह मैंने जैसे उठाया है तो ये कितनी टाइट है ये गिर नहीं रही है तो अभी देखिए अब हमारी जो कॉफी हो बिल्कुल अच्छी तरह से फेट चुकी है तो हम एक इस तरह से काज का ग्लास ले लेंगे जिसमें भी आप सर्व करना चाहते है बर्व का टुकड़ा डालेंगे एकदम ठंडा ठंडा दूर दालेंगे फ्रिज का रखा हुआ दूद हमें ज़्यादा नहीं लेना होता है जिस भी बरतन में आप जिस भी कप में या मग में सर्व करने वाले हैं या गलास में तो उसे आदे से थोड़ा ज़्याнов भरना है इसके बाद में जो सारी कॉफी हैं इसे उपर से कर देंगे लेवलिंग कर देंगे और इसमें हम थोड़ा सा कॉफी पाउडर ऊपर से सजावट के लिए छीड़क देंगे और आपकी एकदम बढ़िया रेस्टोरेंट स्टाइल कॉफी दो मिनट के अंदर घर पर बनकर तयार है तो आने वाले महमानों को बना कर पिलाए विडियो आसान लगी हो तो लाइक और शेयर करना तो बनता है और चानल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा